हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं BSc 3rd year वालों के लिए केमिस्ट्री का सेकंड पेपर है, जिसे हम Organic Chemistry कहते हैं। दोस्तों, हम आपको केवल इस वीडियो में Important Question देने वाले हैं जो Improvement एग्जाम 2021 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो भी हाल ही में या फिर आपका Back Paper होने वाला। जो भी यूनिवर्सिटी है, चाहे वो आपकी एमजेपी हो या फिर आप वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी हो या फिर आगरा यूनिवर्सिटी हो या फिर कानपुर यूनिवर्सिटी हो, बहुत सारी यूपी की जितनी भी यूनिवर्सिटी हो, यूपी, उत्तराखंड, बिहार की यूनिवर्सिटी, मोस्ट Important Question होते हैं आपके लिए। तो मैं केवल इतना याद रखो, मैं अभी जो आपको बता रहा हूँ जिसका Back Paper है उनके लिए 2022 के लिए अलग से दूंगा, वो चिंता मत करो, 2022 के लिए वो अलग से दूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं वो दूंगा जो आपको एग्जाम में आ रहा है और आपको इस सबको विश्वास है कि मैं वही आपको बताते हैं जो एग्जाम में आता है, फालतू कुछ नहीं देते। और हम प्रूफ के साथ दिखाते हैं कि हम पेपर जो होता है उसके बाद में वो उन पेपरों को आपके सामने प्रूफ करते हैं कि भाई जो हमने दिया वो वही आया क्वेश्चन में, ये सबको पता है। तो विश्वास करिए, कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला है, जो बता रहे हैं उनको याद करो और दोस्तों को शेयर करो। जो भी फैमिली मेम्बर हैं, चाहे वो फ़र्स्ट ईयर में आए हो, सेकेंड ईयर में हो, हाई स्कूल इंटर कुछ भी हो, उनके लिए Important Question हम अपलोड कर देंगे, आप उनको पढ़ लो। इलेक्शंस के बाद ही शायद हो सकते हैं पेपर आपका 2022 वाले हो, क्योंकि अच्छा, इलेक्शन उसके बाद ही होगा, इलेक्शन के बाद ही होगा। आचार संहिता अब तो स्टार्टिंग हो जाएगी फर दिसंबर से, देखो पच्चीस, बीस या बीस दिसंबर से आचार संहिता स्टार्ट हो जाएगी, तो वही हिसाब से देखा जाएगा पेपर कब हो रहा है। तो दोस्तों, मैं सभी दोस्तों से कहना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करें। तो देखो क्या करना होगा हमें, मैं आपको जो बता रहा हूँ उनको याद करो। ये क्वेश्चन आपको देख लेना है, पिरोल और पिरिडीन बनाने की विधि, उनके गुण के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ेंगे आप, याद करेंगे, जो भी करना मुझे पता नहीं आप करेंगे। ये मैंने फर्स्ट पेपर में भी आपको इंपॉर्टेंट दिया था, ये मैंने फर्स्ट पेपर में आपको इंपॉर्टेंट दिया था कि कार्बन धात्विक यौगिक क्या होते हैं, कार्बन लिथियम यौगिक क्या होते हैं। यदि आपने फर्स्ट पेपर में वहाँ पढ़ लिया है तो इस पेपर, इस क्वेश्चन को दोबारा से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, दोबारा से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, वहीं से ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जो होते हैं वहीं से आप बिल्कुल सिंपल तरीके से सीख जाएंगे। उसके बाद में आपको देखिए बहुलीकरण आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे पॉलीमराइजेशन कहते हैं। और ये क्या होता है, इसके ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है योगात्मक बहुलीकरण, एक होता है संघनन बहुलीकरण, ठीक है। तो पॉलीमराइजेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद करेंगे, बहुलीकरण क्या होता है। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद में देखो यहाँ आपको क्या करना है, ग्लूकोज की रिंग संरचना के बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लैक्टोज की संरचना के बारे में इसको पढ़ लेंगे। और नाइलॉन सिक्स बाई सिक्स बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसके बनाने की विधि को आप देख लेंगे। और टेफ्लॉन हो सकता है तो टेफ्लॉन को भी पढ़ लीजिए, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, बड़ी नहीं है, ये सब कुछ मैंने करा रखी है, वरना दोबारा से करा दूंगा, कोई इशू नहीं है। उसके बाद में अमीनो अम्ल बनाने की विधि आप देख लेंगे, ठीक है, अमीनो अम्ल के बारे में बनाने की विधि। और देखिए सल्फा, सल्फा एगुडिनिन बनाने की विधि आप इसको भी याद करेंगे। उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और देखिए ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, जिसे कहते हैं एन एम आर स्पेक्ट्रम और साथ ही साथ I R spectrum, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको आप देख लीजिएगा। अवरक्त स्पेक्ट्रम क्या होता है इसको आप पढ़ेंगे।
हो सके तो डीएनए आरएनए में की परिभाषा, ये तो डीएनए आरएनए सभी को पता होगा, हाई स्कूल इंटर में पढ़ा है, ये तो आप बना के लिख दोगे, ठीक है, सब कुछ बना के लिख दोगे, कुछ फालतू नहीं है यार, कुछ पढ़ने की जरूरत थोड़ी होती है। बी जो आपने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा है वही बीएससी में है, क्या बाहर से थोड़ी है कुछ, ठीक है, ये सब कुछ आपने हाई स्कूल इंटर में पढ़ा है, ठीक है, और ये आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। और आर्थो और पैरा हाइड्रोक्सी बेंजो बेंजोल्हाइड, इसको भी आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा ये। उसके बाद में आप देखेंगे सल्फोनल बनाने की विधि, इसको आप पढ़ लेंगे, सल्फोनल बनाने की विधि क्या होती है, ठीक है। सल्फोनल बनाने की विधि के बाद में आप देखेंगे आरएनए की संरचना, हम अमीनो अम्ल ऊपर बता चुके हैं, नीचे को देखने की प्रोटीन के बारे में देख लेना, प्रोटीन की संरचना को देख लेना, ठीक है। उसके बाद में हम रंजक क्या होते हैं इसको आप देखेंगे डेज के बारे में, और टेरिलीन बनाने की विधि डीएनए आरएनए में ऊपर बता चुका हूँ, यहाँ कुछ नहीं देखना है। देखिए यहाँ आप देखो यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड जो होते हैं उनकी क्रिया रेजिन बनाने की विधि आप देखेंगे रिएक्शन कैसे होती है, और फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन इनको तो रिएक्शन जो होती है उसके बारे में आप याद करेंगे। आयोडीन साबुनीकरण क्या होता है, तेलमान क्या होता है, ये तो आप सिंपल तरीके से सब याद होगा, आपको कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। और हाइड्रोजन की टिप्पणी देखिए, ये लॉन्ग में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको पता है ये क्वेश्चन जब भी आएगा तो लॉन्ग में आता है, वैसे नहीं आता। ये चारों क्वेश्चन आपको एक साथ पूछता है और ये लॉन्ग में पूछता है आपसे, ठीक है, ये चारों आपसे पूछता है और साथ लॉन्ग में पूछता है। तो आपको बस इतना पढ़ना है इसमें Improvement एग्जाम के लिए या फिर बैक पेपर एग्जाम के लिए, जो मैंने क्वेश्चन यहाँ बताए बस यही पढ़ लेना। यहाँ से सेकंड पेपर से यही बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी थर्ड पेपर में क्या क्या आने वाला है वो देख लेंगे। और M J P R और तो तीनों एक साथ होने वाला है, उनको हम भी हम एक साथ तीनों कम कंबाइन करके बना देंगे वीडियो को, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को शेयर करें। पहली बार आए हैं तो यार सब्सक्राइब जरूर करो और फेसबुक पे इसे शेयर कर दो फटाक से, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय।